a great Good morning to all, आज हम जो है Chapter 4, UPSC के लिए बहुत important है NCIT, ठीक है, तो Chapter 4, NCIT, Classics, Social and Political Life भी कह सकते हो, Political Science भी कह सकते हो, बच्चमन में लोग इसे Civics का भूख भी कहते हैं, तो उसका ही अगला पार्ट और अंतिम पार्ट है, वह है Equality and Justice के भारे में पढ़ेंगे, chapter का title आप लोग जानती है मैंने already thumbnail में भी लगा रखा कि key elements of democratic government तो इसमें कई key elements देखा कि जैसे people's का participation हो गया कोई conflict हो तो उसको sort out करना हो ठीक है संबिधान में जो पर नितनी अमकानूं है उसके हिसाब से उसी में आता है equality and justice ठीक है कि किस प्रकार से लोगों को समानता की नजनों से देखा जाना चाहिए और सासाथ नयाई भी मिलना चाहिए मतलब किसी भी वेक्ति के साथ किसी विजाती संप्रताय के साथ कोई भी भेदभाब नहीं होने चाहिए ठीक है तो one of the key ideas of democratic government is to commitment to equality and justice सस, इक सबसे महतपवोन कह सकते ह realizing जहां कहीं भी लोगतांत्रिक व्रपस्थाई है ठीक है उस से संबंदित अगर आप उस सरकार का मुल्यांकन करना हो जानना हो कि कोई देश लोग कि जहां आप आपको लोगतांत्र कोशित करता है वहां लोगतंत्र है या नहीं तो सबसे पहले आप मुल्यांकन करें कि क्या वहां लोगों में समानता है क्या सरकार वहां लोगों को समान द्रिश्टिकुन या समान नजरों से देखती है और दूसरा यह कि क्या वहां सभी लोगों को न्याई मिलता है ठीक है तो इसमें देख बेदभाब होते थे अंगरी जोकी जबाने में जब अपार्थी ड्रूम था ठीक है और एक एहां एक्जामपल है कि डॉक्टर अंबेदकर स्टूरी हम लोगों ने परस्ट या सगेंड चेप्टर में पढ़े थे जिसमें अंटचेबिलीटी से संबंदित है कि किस परकार से वह भी छुआचूत जो है एक भेदभाब की ही नीती थी ठीक है आगे है अगे है यह प्रैक्टिस अफ अफ अंटचेबिलीटी इस नाव पैंट बाई लाव अब अंटचेबिलीटी जो है प्रोभीटिट है रतिबंदित कर दिया गया है अब किसी भी बेक्ति को किसी भी द्वारा जो है एजुकेशन सिक्षा से बंचित नहीं किया जाएगा किसी को कोई ट्रांसपोर्ट पर चड़ने बगेरा में कोई भी जो कह सकते होगी भेदभ घचान है किसी बीचाती के लोगों वह बराबर मानें अध्य ठीक है और आगे हैं कि कोई भी ऐसे प्रैक्टिस को अगर अपनाता है जो एक दूसरे के साथ भिरखाब करता हो या कोई भी ऐसे नीती हो जो दूसरे के साथ जो है नीचा दिखाने का प्रयास करता हो या छुआ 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 जैसे कोई भी ऐसे चीज़े हैं तो उसे परति एक्वालिटी डिक्रीज होगा, एक्वालिटी इंक्रीज होगा, और समाज में समाज के सभी बर्वों को जो है, एक्वालिटी ट्रीट किया जाएगा, तो उसे न्याय मिल सकेगा, ठीक, आगे है, दे गवर्मेंट आल्सो रिकवनाइसे दिस एं मेक्स इस्पेशल के लिए प्रधानमंत्री हावास यूजना है, और बहुत सारे ऐसे इसके कुछ रिजर्वेशन बगेरा का भी प्राबधान किया गया है, ताकि नौकरियों बगेरा में उनके लिए कुछ भी से छूट मिली, फिर गल्स के लिए देखते हो बीच-बीच में सरकार प्रोग्र जाए, उसको भी सिक्छा दी जाए, इसलिए मुप्ति सिक्छा की विवस्ता की गई है, ठीक है, फिर चाइल्ड ताकि एक को लहों प्वाइस भी पड़ सके और गल्स भी पड़ सके, ठीक है, तो यह सब समाजिक जो है, कह सकते हो कि कुरूतियों को दूर करने का धेरी-दे प्रियास किया जा रहा है, और समानता और जस्टिस, जो है न्याए, समानता और न्याए की जो भाबना है, जो भाल्यूज है, जो प्रेंस्पल्स है, उसे पूरिष समाज में इंप्लिमेंट किया जा रहा है, उसे उतारा चाह रहा है, क्योंकि हमें लोगतांत्रिक देश है तो लोगतांत्रिक देशों में लोगतांत्रिक मुल्यों का भी कह सकते हो ना कि हम उसे जब तक इंप्लिमेंट नहीं करेंगे ग्राउड लेबर पर तो सही माहिगों में हम लोगतांत्रिक देश नहीं कहना है ठीक है आगे है कि इन्दिक इन्दिस कंटेक्स्ट गवेंट स्टीप इन्टु प्रमूट जस्टेस न्याई को बढ़ावा देने के लिए बाइप प्रोवाइटिंग इस्पेशल प्रोविजन देखते हो कई भी फॉर्म बगेरा निकलता है तो उसमें फॉर्म फीस माफ रहता है गल्स तो यह सब ऐसा इसली किया जा रहा है ताकि इस इनेवल स्टू ओभर कंद इंजस्टिस टैट ते हार सब्जेक्ट टू और अब तक जो अन्यायों के साथ हुआ है उसे हटाने का यह धीरे-धीरे प्रयास है ठीक है तो इसके लिए प्रयास किया रहा है कि अब जैसे जैसे सरकार के द्वारा किया गया है तो इस क्लास और इस चैप्टर को अब हम यहीं फिनिस करता है हमने कुछ जो की इलिमेंट्स था अल्रट हम देख चुके हैं सबसे पहला था खिए इलिमेंट्स के बारे में भारे में जाना उसके बाद हमने जाना पार्टिसिपेशण उसके के बाद हमने जाना जो है कई एक मेथट के जो है पार्टिस्पेशन ही उसके बाद है कि किस प्रकार से कॉन्फिक्ट को रिजॉल्ब किया जाता है ठीक है काभीरी रिवर्ड देखा उसके बाद एक्वालिटी और जस्टिस हम लोगों ने बढ़ा ठीक है तो आज के लिए इत